दोस्तों, यहाँ पर जब हम लोग के YouTube चैनल पर यहाँ पे वन के सब्सक्राइबर और चार हज़ार घंटे वॉच टाइम कंप्लीट हो जाते हैं तो हम लोग का चैनल मोनेटाइज हो जाता है। और मोनेटाइज हो जाने के बाद टेन डॉलर पे यानी दस डॉलर पे हमें adsense पिन हमारे घर रिसीव हो जाता है, जिससे हमारा एड्रेस वेरिफिकेशन हो जाता है। तो आइए मैं बिल्कुल रियल तरीका और सही तरीका बताऊंगा कि हम कैसे अपने बैंक को youtube से जोड़ते हैं। इस तरह से हम मोटी मोटा कह सकते हैं, लेकिन वह जो ऐड होता है ना बैंक, वह adsense में होता है, क्योंकि आपको पता होगा कि चैनल को मोनेटाइज होने के बाद दो यहाँ पर हमारा सेक्टर बढ़ जाता है, एक गूगल adsense और एक गूगल का youtube, ठीक ना। तो adsense हमारा youtube से लिंक रहता है, जिसके थ्रू ऐड प्ले करके adsense के द्वारा ही अर्निंग होती है। youtube पर जब adsense के द्वारा ऐड प्ले किए जाते हैं तो हमारी अर्निंग होती है youtube के माध्यम से, और adsense में हमारा सारा कुछ जमा होता है, ठीक है। तो आइए आपको बताते हैं कैसे हम अपना bank account link करते हैं youtube से या adsense से। पूरा तरीका बताऊंगा और वीडियो अच्छी लगे तो सपोर्ट करिएगा। और दोस्तों मैंने अपना या जो अपना YouTube channel Goraksh tech support है ना, इसका नाम मैंने दोस्तों चेंज कर दिया, यहाँ पर रख दिया Creator Junction। तो नाम कैसा आप लोग कमेंट बॉक्स में भी बताइएगा। तो चलिए स्वागत करते हैं आपका अपने इस YouTube channel Creator Junction में, और वीडियो अच्छी लगे तो सपोर्ट करिएगा, वीडियो को लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब। दोस्तों तो दोस्तों bank account जोड़ जोड़ने के लिए हमें क्या करना होगा, पूरा प्रोसेस मैं आपको कम्प्लीटली बताऊंगा अपने youtube से कैसे हम bank account link करते हैं। तो आपको bank account link करने से पहले कुछ बातें मैं बताना चाहूँगा जो ध्यान दीजिएगा। जैसे आपके पास आपका bank account number होना चाहिए, IFSC code होना चाहिए और एक स्विफ्ट कोड होता है वो भी होना चाहिए आपके ब्रांच का। तो स्विफ्ट कोड कैसे मिलता है, आप अपने बैंक पे जाके पता कर सकते हैं या फिर ऑनलाइन भी आपको मिल जाता है, मैं बता दूंगा कैसे ऑनलाइन मिलता है, ठीक ना। तो आइए पहले बैंक add करना हम सीख लेते हैं, ठीक है। तो सर्च में हम पे जाएंगे अपने क्रोम ब्राउज़र में और यहाँ पे हम लोग को लिखना है गूगल adsense, ठीक ना। गूगल adsense लिख के सर्च करना है। सर्च करते ही पहले पर एक साइट आएगी गूगल adsense के नाम से, क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे लोडिंग लेगा थोड़ा सा, और लोडिंग लेने के बाद हमारा गूगल adsense यहाँ पे क्रोम ब्राउज़र में ओपन हो जाएगा। ओपन हो गया, बट यहाँ पे जो आपको यहाँ पे तीन बिंदी दिख रही होगी कोने पर, इस पर क्लिक करिएगा और डेस्कटॉप साइट का एक ऑप्शन होगा, इस पर क्लिक कर दीजिएगा तो डेस्कटॉप मोड में ओपन हो जाएगा। और यहाँ पे साइन इन का एक ऑप्शन है, साइन इन पे क्लिक कर दीजिएगा। देखिए थोड़ा सा जूम करना चाहूँगा, कोने पर साइन इन का ऑप्शन है, साइन इन पे क्लिक करिएगा। और जैसे साइन इन पे क्लिक करेंगे आपका यहाँ पे गूगल adsense लॉगिन हो जाएगा। और लॉगिन होने के बाद bank account कैसे जोड़ेंगे पूरा कम्प्लीटली आपको दिखा रहा हूँ, बस इंतज़ार करना थोड़ा सा। तो देख पा रहे हैं मेरा गूगल adsense ओपन हो रहा है और उसके बाद हमारा जो adsense में जो बैलेंस वगैरह रहता है वो भी शो कर दिया जाता है सब कुछ। तो देख सकते हैं मेरे में तो मात्र ट्वेंटी एट डॉलर है क्योंकि अभी न्यू चैनल है। तो यहाँ पे हम आते हैं, स्लाइड करते हैं।
और बैंक ऐड करने के लिए हमें ऊपर के साइड ना यहाँ पे थ्री लाइन होगा, इस थ्री लाइन पे क्लिक कर देंगे। और उसके बाद एक ऑप्शन होगा पेमेंट्स का, तो हम पेमेंट्स पर क्लिक करेंगे। लेकिन आपको एक बात बताना चाहूँगा दोस्तों, इससे पहले कुछ कार्य होता है जो शायद आपने कर लिया होगा तभी पेमेंट आपका आएगा। जैसे गूगल पिन आपके घर आया होगा, गूगल लेटर, उस पिन को आपने यहाँ पे भर के वेरीफाइड कर लिया होगा, उसके बाद ही बैंक ऐड किया जाता है। और बैंक ऐड करने से पहले आपको टैक्स फॉर्म भी भरना होता है। मैनेज टैक्स, देखिए यहाँ पर इन्फो का ऑप्शन आया है, तो आपको अपना पैन कार्ड लगा के ना टैक्स फॉर्म भी भरना होता है, ठीक है। तो अब मैं उम्मीद करता हूँ कि आप अपना पिन भी भर लिए और टैक्स फॉर्म भी भर लिए हैं। यदि नहीं भरे हैं पिन और टैक्स फॉर्म, तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, उस वीडियो का देख लीजिएगा, पिन कैसे भरा जाता है, टैक्स फॉर्म कैसे भरा जाता है, उसके बाद फिर जाके ना बैंक लिंक किया जाता है। मेरी बात पे फोकस करिएगा दोस्तों। तो यह दो काम आपने कर लिया है, मैं उम्मीद करता हूँ उसके बाद आप बैंक ऐड करने जा रहे हैं तो यहाँ पे पेमेंट्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करिए। पेमेंट्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे पेमेंट्स इन्फो पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे न्यू पेज लोडिंग होगा, थोड़ा सा इंतज़ार करेंगे, पूरा का पूरा आपको दिखा रहे हैं, ठीक है। देख सकते हैं इस तरह से पेज आ जाएगा। और उसके बाद देखिए पेज ओपन हो गया और उसके बाद हमें एक ऑप्शन यहाँ पर मिलता है how you get paid, और यहाँ पे एक ऑप्शन है एड पेमेंट मेथड, हम इसी पे क्लिक कर देंगे। जैसे क्लिक करते हैं तो न्यू पेज लोडिंग होता है और यहाँ से हमें बैंक डिटेल भरने का ऑप्शन आता है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों कैसे भरा जाता है, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे बेनिफिशरी आईडी है, तो बेनिफिशरी आईडी ऑप्शनल होता है, इसको छोड़ देना है आपको। नेम ऑन bank account है यहाँ पे सेकंड नंबर पे, तो आपका बैंक में नाम क्या है, पासबुक में मतलब आपका नाम क्या है, पासबुक वाला नाम यहाँ पे डाल देना है। किस बैंक में खाता है, आपको अपने बैंक का नाम डालना है। जैसे हमारा यूको बैंक है, तो मान लीजिए मैंने यहाँ से यूको बैंक लिख दिया, ठीक है। आईएफएससी कोड आपके यहाँ पे पासबुक पर ही होता है, तो वहाँ से आपको अपना आईएफएससी कोड लिख देना है। स्विफ्ट कोड, यह दोस्तों जो स्विफ्ट कोड होता है यह मिलता है आपको, यह आपको जो कोड है ना यह मिलता है आपको अपने ब्रांच से, या तो फिर ऑनलाइन भी फाइंड कर सकते हैं। अभी बता रहा हूँ कैसे फाइंड करेंगे। वह स्विफ्ट कोड यहाँ पे भरना है। फिर आपको अपना अकाउंट नंबर यहाँ पे भरना है, खाता संख्या जो आपके पासबुक पे होगा, और जो खाता संख्या यहाँ पे डालना है तो दोहरा के दोबारा भी यहीं पर खाता संख्या जो री इंटर वाला ऑप्शन है, मतलब एक बार खाता संख्या इसमें भरना है अकाउंट नंबर में, और एक बार री टाइप अकाउंट नंबर में भर देना, मतलब दोनों में सेम खाता नंबर डाल देना है, पहले में दूसरे में। उसके बाद बस आपको यहाँ पे सेव पे क्लिक कर देना, आपका bank account ऐड हो जाएगा और आपको एक मेल भी आ जाएगा। इतना कुछ फिल करके सेव कर देना है। मैं डेमो बता रहा हूँ एक तरह से, मतलब ऐसे करना है आपको, ठीक ना। अब रही स्विफ्ट कोड वाली बात, तो दोस्तों देखिए स्विफ्ट कोड तो ऑनलाइन भी मिल जाते हैं, लेकिन हो सकता है आपके ब्रांच का कोई और स्विफ्ट कोड हो। जैसे मान लीजिए हम गोरखपुर से हैं और हमारा गोरखपुर ब्रांच में खाता है, तो हम यहाँ पे यदि लिखें एस बी आई गोरखपुर, मान लीजिए गोर एस बी आई हमारा खाता है, ठीक है, गोरखपुर स्विफ्ट कोड ऐसे लिख के मैंने सर्च किया तो देखिए गोरखपुर का जो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का स्विफ्ट कोड है वो तो आ गया, बट ऑनलाइन वाले से अच्छा होता है कि एक बार आप अपने ब्रांच जाके ना और वहाँ से विजिट करके यदि अपना स्विफ्ट कोड लाते हैं तो काफ़ी अच्छा होता है और यूनिक होता है। वो भरेंगे तो हंड्रेड परसेंट बिलीव होता है। और ऑनलाइन वाला दोस्तों थोड़ा सा दिक्कत हो जाती है कि पता नहीं आपका ब्रांच से मैच कर रहा है कि नहीं कर रहा है, तो आप अपने ब्रांच से मैच करवा के और वहाँ से स्विफ्ट कोड ला के भरिए, वह बेटर होता है दोस्तों, ठीक ना। तो जो भी थी सच्ची जानकारी दी है, वैसे चाहे तो आप ऑनलाइन भी ढूंढ सकते हैं। जैसे देखिए मैंने गोरखपुर का ढूंढा स्विफ्ट कोड, तो यहाँ पे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का स्विफ्ट कोड मिल गया, यही स्विफ्ट कोड है। अगर हमें ऐड करना हो तो हमें ऐड कर सकते हैं, बट बेहतर बेटर तरीका होता है कि आप अपने ब्रांच से पता करें, ठीक ना। तो हम मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों आप लोग अपना अपना अच्छे से ख्याल रखिएगा। कोई दिक्कत हो तो कमेंट बॉक्स में भी कमेंट करिएगा। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।